Hi everyone, welcome to pan to plate from Jayanti. आज हम बनाएँगे aloo pakode, एकदम क्रिस्पी पकौड़े आज हम बनाएँगे। वो air fryer में बिल्कुल गिल्ट फ्री होगा, आप जितनी मर्ज़ी चाहे खा सकते हैं। एकदम गर्मा गर्म क्रिस्पी क्रिस्पी पकौड़े तैयार होते हैं इसमें। आप इसको चटनी, केचप किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही यमी लगता है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सिंपल से इंग्रेडिएंट है इसके। तो यहाँ पे है लिए मैंने तीन आलूओं को अच्छे से धो के स्लाइस कर लिया है छील के, और इनको पानी में डुबो के रखा है। साथ ही यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं, चॉप्ड सिलेंट्रो है और इसके साथ ही खड़ा धनिया है, उसको क्रश करके ले लिया है, चिली फ्लेक्स लिए हैं, हरी मिर्चें हैं चॉप्ड हैं, और उसके बाद एक इंच अदरक अदरक का टुकड़ा है, उसको भी अच्छे से महीन महीन काट लिया है, और हल्दी का पाउडर लिया है, और ये सरसों का तेल है, मस्टर्ड ऑयल, और ये है चावल का आटा और बेसन, नमक, प्लेन सॉल्ट लिया है। ये सारी चीज़ें हमें लगेंगी पकौड़े बनाने के लिए। तो आलू अच्छे से वॉश किया हुआ है, इसके ऊपर पानी लगा हुआ है। अब इसके ऊपर हम नमक जो है अच्छे से स्प्रिंकल कर लेंगे। दो चम्मच मैंने इस नमक डाला है, जितना आलू है उतने उसी अकॉर्डिंग आप नमक ले लें, और बाकी जो भी चीज़ें हमने ली थी इंग्रेडिएंट्स वो सब कुछ इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अपने हाथों से इसको ज़रूर रब करें ताकि सारे स्लाइसेस पे अच्छे से ये कोटिंग हो जाए मसाले की, और नमक लगने से इसका पानी जो है मॉइस्चर वो निकलना चाहिए, इसलिए हाथों से इसको करना ज़रूरी है। साथ ही अब हम इसमें जो चावल का आटा है वो दो चम्मच के अकॉर्डिंग मैंने डाला है, और तीन बड़े चम्मच के अकॉर्डिंग मैंने इसमें बेसन भी डाल दिया है। जितनी आप क्वांटिटी बना रहे हैं वो देख लीजिए कि एक लेयर लगनी चाहिए बेसन की, बहुत ज़्यादा भी नहीं रखना है बेसन को और ना बहुत कम ही रखना है। तो जितना लिया है मैंने तीन बड़े आलू थे तो उसके अकॉर्डिंग मुझे दो बड़े चम्मच मैंने बेसन इसमें डाला था, तो लगभग हो गया था। अब इसको ढक के सात से आठ मिनट छोड़ दें, जिससे कि जो भी इसमें मॉइस्चर रहता है ना वो निकल जाता है, पानी नहीं डालना पड़ता है। मीनवाइल air fryer को मैंने एक मिनट के लिए जो प्रीहीट के लिए रखा था, और साथ ही उसको अब हम ग्रीस कर लेंगे मस्टर्ड ऑयल से। और उसके बाद बहुत अच्छे से जब ये कोटिंग हमारी ना मॉइस्चर होने की वजह से अच्छे से बेसन में लिपट जाती है, फिर एक लेयर करके हमको air fryer के बास्केट में इसको लगा देना है। ओवरलैप नहीं करना है, बस सिर्फ एक लेयर लगाना है हमको। और 380 फ़ारेनहाइट पे इसको हमें पहले चार मिनट के लिए लगाना है, सेट करना है। चार मिनट तक आप बिल्कुल भी ना इसको खोलें, इसको पकने दें। और जैसे ही चार मिनट हो जाए उसके बाद फिर हमें निकाल के इसके ऊपर ऑयल का ब्रश करना है। चार मिनट अब हो चुके हैं। अब एक बार ही मस्टर्ड ऑयल ज़रूर यूज़ करें आप, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल का स्मोक पॉइंट बहुत हाई होता है, तो ये हेल्दी काइंड ऑफ वर्जन है। आप चाहे तो वैसे जो भी ऑयल यूज़ करते हैं वो कर सकते हैं, बट मैं प्रेफरेबली मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती हूँ air fryer के लिए। और अगेन इसको चार मिनट के लिए हम सेट कर देंगे थ्री हंड्रेड एटी फ़ारेनहाइट पे। और चार मिनट के बाद ये वन साइड बिल्कुल डन है, लास्ट साइड जो है पीछे वाला उसको अभी दो मिनट और हमें पकाना है। अभी ये देखिए इस साइड पूरा पक गया है। आप स्पून, लैडल किसी भी चीज़ से इसको पलट लें।
और सेम फिर हमें वैसे ही मस्टर्ड ऑयल ब्रश से अप्लाई कर लेना है। तो बहुत कम ऑयल में आप देखिए सिर्फ ब्रश ही लगा रहे हैं। अगर आप इसको पैन पे बनाएंगे इस पकौड़ों को तो कितने ऑयल अब्जॉर्ब करेंगे ये। और ये बहुत क्रिस्पी बनता है और साथ ही साथ बहुत हेल्दी भी होता है, जल्दी भी बन जाता है। तो अगेन फिर इसको ब्रश लगा के ऑयल का और इसको सेम में फिर दो मिनट के लिए ही अभी दूसरे साइड अब इसको लगाना है, क्योंकि ये कुक हो चुके हैं, बस क्रिस्प लेयर दोनों साइड से चाहिए, इसलिए अब अभी दो मिनट के लिए कर दिए। और आप रिज़ल्ट देखिए आपके सामने है, कितना अमेजिंग लग रहा है ये, कितना क्रिस्पी लग रहा है, ना बर्न हुआ है ना परफेक्टली डन हुआ है, कहीं से कहीं तक नहीं लग रहा है कि ये डीप फ्राइड नहीं है। जो भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकालने के लिए आप टिश्यू पेपर पे इसको निकाल लें। थोड़ा बहुत जो हमने ब्रश लगाया था वो भी एक्स्ट्रा इसमें टिश्यू पेपर पे रखने से निकल जाएगा। और ये देखिए सारे बैचेज़ यहाँ पे रेडी हो चुके हैं और मैंने इसको सर्व किया है केचप और चटनी के साथ।
आप चाहें तो इसके ऊपर Chaat masala भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, बहुत ही चटपटा लगता है Chaat masala डाल के खाने से। और कैसी लगी रेसिपी आप प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर फीडबैक शेयर करें। और मैं मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। Till then you guys take care, bye bye, thanks for watching.